देखिए दोस्तों, आप काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रहे हैं कि DSSSB की जो आगामी भर्तियां हैं उसमें ड्राइवर की कौन-कौन सी भर्तियां अभी आने वाली हैं 2022 में, और DSSSB ने official notice के माध्यम से कौन-कौन सी भर्तियों का जिक्र किया है जो अभी 2022 में आने वाली हैं। तो इस वीडियो में उसी टॉपिक पे हम चर्चा करने वाले हैं कि आगामी ड्राइवर की भर्तियां DSSSB के द्वारा कौन-कौन सी जारी की जाएंगी और आपको किस तरीके से अपनी प्रिपरेशन को बेहतर बना लेना है। देखिए, ये एक नोटिस मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जारी किया गया था DSSSB के द्वारा। ये एक official notice है, आप देख भी सकते हैं यहाँ पे, और इस पे डेट लिखी हुई है 28/12/2022, यानी 28 दिसंबर को ये जारी किया गया था। और इसमें बताया गया था टेंटेटिव कैलेंडर के बारे में, यानी DSSSB जो अभी 2022 के अंदर कौन-कौन से एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगी और ये एग्जामिनेशन कंबाइंड फॉर्म में होंगे, तो उसमें ड्राइवर की भर्तियां भी हैं। तो इसमें काफ़ी अलग-अलग पोस्ट की भर्तियां हैं, जिसमें कुछ एडवर्टाइजमेंट DSSSB ने जारी कर दी हैं और कुछ अभी पेंडिंग में है। और महीना जा चुका है जो अप्रैल का है वो, क्योंकि DSSSB ने यही बताया था कि हम अप्रैल के महीने के अंदर ड्राइवर की भर्तियां रिलीज़ कर देंगे। ये कहाँ पे लिखा गया है तो यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ। अभी देखिए, यहाँ पे पॉइंट नंबर 27 पे आप देख सकते हैं, driver, driver LMV, driver male, driver male HMV और इसके अलावा ड्राइवर मेल LMV, ये पोस्ट हैं। यानी जो डिपार्टमेंट, चाहे वो NCC हो, इसके अलावा कॉलेज ऑफ आर्ट हो, आर्चिव्स हो, लॉ डिपार्टमेंट हो या डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन या ट्रेड एंड टैक्सेस हो, पहले डिफरेंट डिफरेंट जो डिपार्टमेंट हैं उनके अंदर डिफरेंट डिफरेंट तरीके से जो वैकेंसीज उनको फिल किया जाता है। यानी पहले ये डिपार्टमेंट है, मान लो NCC, अगर इसमें वैकेंसीज खाली हैं तो ये अपनी जो खाली वैकेंसीज है ये DSSSB को बोलेगा कि हमारे जो डिपार्टमेंट में इतनी वैकेंसीज ड्राइवर की चाहिए, तो आप रिक्रूटमेंट शुरू कर दीजिए, यानी एक ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट जारी कर दीजिए और उसके बाद रिक्रूटमेंट करके फिर हम NCC department के अंदर वो ड्राइवर भर्ती कर लेंगे। लेकिन अभी DSSSB ने क्या किया है, एक कंबाइंड फॉर्म में, यानी देखो भर्ती तो ड्राइवर की ही है, तो हम क्यों ना एक कंबाइंड फॉर्म में एग्जाम कंडक्ट करवा लें और जो डिपार्टमेंट जहाँ पे वैकेंसीज खाली हैं तो वहाँ पे रिक्रूटमेंट करके और कैंडिडेट्स को वहाँ पे भेज दें, यानी भर्ती एक हो लेकिन डिपार्टमेंट डिफरेंट डिफरेंट हो। तो ऐसे कंबाइंड एग्जाम कंडक्ट करवाने जा रहे हैं अब की बार 2022 में DSSSB, जिसमें से ड्राइवर की भी भर्ती है, जो आपको यहाँ पे पॉइंट नंबर 27 पे दिख जाएगी। और DSSSB ने बताया है कि NCC department, इसके अलावा college of art, archives, law department, department of higher education और ट्रेड एंड टैक्सेस, इनके अंदर ड्राइवर की भर्तियां अभी 2022 में भरी जाएंगी। और इन्होंने बताया था कि जो एडवर्टाइजमेंट है, जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है कंबाइंड एग्जाम के रूप में, और टोटल वैकेंसीज कितनी कितनी है हर डिपार्टमेंट में, ये हम 1 अप्रैल से लेकर के और 10 अप्रैल 2022 के बीच में रिलीज़ कर देंगे। लेकिन डी ट्रिपल एस बी का अभी तक कोई नोटिस नहीं आया है। और इन्होंने ये बताया था कि जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करवाएंगे 1 जून 2022 से लेकर के और 30 जून 2022 के बीच में। लेकिन अभी देखो जून तो शुरू हो चुका है, आज 2 जून हो चुका है, कोई एग्ज़ाम का अता पता नहीं है। लेकिन हाल ही में ये भर्तियां होने वाली हैं, यानी डी ट्रिपल एस बी ये भर्ती कंप्लीट करवाएगा, क्योंकि अभी तक कोई कैंसिलेशन नोटिस नहीं आया कि जो हमने वैकेंसीज या एडवर्टाइजमेंट के बारे में बताया था तो ये अभी भर्ती नहीं होगी। तो आगे आने वाले इस महीने में या फिर जुलाई के महीने में आपको इन वैकेंसी से रिलेटेड official notice ज़रूर देखने को मिल सकता है। इसके अलावा यहाँ पे 28 नंबर पे आप देख सकते हैं जो ये डिफरेंट होगी, जो driver ten plus two D S I I D C prisons यानी जो जेल है उनके अंदर ड्राइवर की वैकेंसीज निकलती हैं, तो उसमें भी जो वैकेंसीज भरी जानी है ड्राइवर की, और ये भी सेम स्केड्यूल इन्होंने बताया था, जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है वो जारी कर देंगे, लेकिन उसका भी अभी तक कोई अता पता नहीं है। लेकिन भर्तियां जरूर होनी है, क्योंकि कई साल हो गई भर्तियां हुए, तो जेल के अंदर भी और जो ये डिपार्टमेंट मैंने आपको बताया इनके अंदर भी ड्राइवर की जो वैकेंसीज है वो खाली हैं। तो आगे आने वाले चाहे जुलाई का महीना हो या इस महीने में भी आपको इन ड्राइवर भर्तियों से रिलेटेड official notice जरूर डी ट्रिपल एस बी की Official Website पे देखने को मिल सकता है। जैसे ही कोई official notice आएगा मैं आपको इन्फॉर्म करके बता दूंगा। इसके अलावा आप में से कई कैंडिडेट्स मेरे से पूछ रहे थे कि सर फायर ऑपरेटर की भर्ती कब आएगी। तो देखिए फायर ऑपरेटर एक सेपरेट एग्जाम होता है और सेपरेट एग्जाम्स में ही इसके बारे में बताया गया है, यहाँ पे पॉइंट नंबर 3 में देख सकते हैं। और ये जो official notice है मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा आप सभी के साथ। टेलीग्राम चैनल को अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो वहाँ पे मैं हर पीडीएफ, चाहे वो आपकी एजुकेशन से जुड़ा हुआ हो या इसके अलावा कोई इंपॉर्टेंट Pdf फाइल हो, वहाँ पे मैं शेयर करते रहता हूँ। तो टेलीग्राम चैनल को जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। तो फायर ऑपरेटर की भर्ती के बारे में बात करें तो फायर सर्विसेज के अंदर जो अभी एक अगस्त तक जो डीएफएस के अंदर जो फायर ऑपरेटर की भर्ती होने वाली है उसके ड्राइविंग टेस्ट चल रहे हैं जो 31 मई से लेकर के और 1 अगस्त तक चलेंगे। तो डी ट्रिपल एस बी ने तब ये बताया था कि फायर ऑपरेटर की जो भर्ती है, जो फायर सर्विसेज के अंदर फायर ऑपरेटर भर्ती होने हैं, तो उनकी भी एडवर्टाइजमेंट जारी करेंगे हम 1 अगस्त से लेकर के 10 अगस्त के बीच में, ठीक है। यानी 1 अगस्त से लेकर के 10 अगस्त 2022 के बीच में हम ऑफिशियल जो एडवर्टाइजमेंट है यानी कितनी वैकेंसीज खाली हैं वो बता देंगे, ठीक है। और जो उसका ऑनलाइन मोड में एग्ज़ाम होगा वो कंडक्ट करवाया जाएगा एक दस यानी 1 अक्टूबर से लेकर के 31 अक्टूबर 2022 के बीच में, ये उन्होंने बताया था। तो अभी अगस्त तो आई नहीं है, तो ये भर्ती भी हम ये मान सकते हैं कि अगस्त से सितंबर के बीच में ज़रूर से ज़रूर आनी है। तो आपके सामने अभी ड्राइवर की कौन कौन सी भर्तियां हैं वो मैं अभी आपको दोबारा से बता देता हूं, और कौन कौन सी भर्तियां वो आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। पॉइंट नंबर 27 में भी आप देख सकते हैं जो आपको दिख भी रहा है स्क्रीन पे, जिसमें Driver, driver LMV, driver male, driver male HMV, इसके अलावा ड्राइवर मेल एलएमवी, ये भर्तियां होनी है, लेकिन कंबाइंड फॉर्म में होंगी, जिसमें हैवी मोटर व्हीकल अगर आपके पास लाइसेंस है तो बहुत ही बेहतरीन मौका है कि आप अपनी एग्जामिनेशंस की तैयारी को और भी बेहतर बनाना शुरू कर दें अभी से। जो एनसीसी डिपार्टमेंट है उसके अंदर ड्राइवर की वैकेंसीज आने वाली हैं। College of art, archives, law department, department of higher education, trade and taxes, इनके अंदर ड्राइवर की भर्तियां होंगी। ये डिपार्टमेंट है, कंबाइंड एग्जाम में आपका जो कंबाइंड फॉर्म में जो आपका एग्जाम होने वाला है, ये डी ट्रिपल एस बी ने साफ साफ बताया है। इसके अलावा जो दिल्ली प्रिजन्स है, यानी जो दिल्ली जेल है, उसके अंदर ड्राइवर टेन प्लस टू की भर्ती आती है, तो वो भी आपकी ज़रूर आने वाली है, चाहे वो आगे आगामी नेक्स्ट मंथ में ही आपको क्यों ना देखने को मिल जाए। और इसके अलावा फायर ऑपरेटर जो दिल्ली फायर सर्विसेज के अंदर भर्ती होनी है वो भी मैंने आपको बता दी। ये अक्टूबर में बताया गया है कि अक्टूबर में इसका एग्जाम होगा और अगस्त के आसपास इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा। फायर सर्विसेज के अंदर ये भर्ती होनी है, तो इसकी भी आप तैयारी जम के करना शुरू कर दीजिए। इसका 200 नंबर का पेपर आता है। एग्जाम पैटर्न, सिलेबस जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। लेकिन उससे पहले देखिए, मोस्टली एग्जाम में जो सिलेबस है वो सेम रहता है, जितने भी एग्जामिनेशन हो, ठीक है, ऑल ओवर इंडिया जो बी से सी ग्रुप की जो जितनी भर्तियां होती हैं उसमें एग्जामिनेशन का जो पैटर्न है वो ऑलमोस्ट सेम होता है, यानी जीके, रीजनिंग, मैथ और इंग्लिश। इसके अलावा जो जैसे ड्राइवर की भर्ती है तो ड्राइवर से रिलेटेड जो टॉपिक्स हैं वो, ठीक है, तो ऑलमोस्ट सेम होते हैं ये। तो आप अपनी जो तैयारी है उसको छोड़िएगा मत, तैयारी को बेहतरीन बनाने की कोशिश करिएगा, क्योंकि कई ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो लास्ट पीक पे, यानी जिनकी एज है वो ओवर होने वाली है, तो एक ही भर्ती क्या पता 2022 के अंदर बच रही हो, तो जिनका लास्ट मौका है तो मौके को मत गंवाने देना और अपनी जो तैयारी है उसको बेहतरीन बनाने की कोशिश करिएगा। तो आप में से कई कैंडिडेट्स इस भर्ती के बारे में पूछ रहे थे कि D triple S B driver की जो आगामी भर्ती हैं वो कब कब स्केड्यूल की गई हैं डी ट्रिपल एस बी के द्वारा, तो मैंने आपको वीडियो बना करके बता दिया है। और अगर आपका कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे ऐसी ही लेटेस्ट अपडेशन और इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के साथ मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much.